नमस्कार नहीं welcome you all world affairs. मैं हूं prashant dhawan. नाउ दुनिया भर में आज के समय एक ही न्यूज़ कवर की जा रही है ग्लोबली कि चाइना में किस तरीके से मैसिव प्रोटेस्ट हो रहे हैं। पिछले दो तीन दशकों में लगता नहीं है कि इस लेवल के प्रोटेस्ट चाइना में हुए होंगे और लोग ओपनली डिमांड कर रहे हैं। ये देखो, चाइना में होता नहीं है, लोग डर के रहते हैं, पुलिस अथॉरिटीज़ का डर होता है, मगर प्रोटेस्टर्स ओपनली अर्ज कर रहे हैं, नारे लगा रहे हैं कि Xi Jinping इस्तीफा दो, तुमसे कोविड की सिचुएशन संभाली नहीं जा रही। और यहाँ पर आप देख पाओगे ये कुछ चुनिंदा वीडियोस हैं जो चाइना के सोशल मीडिया से बाहर आ पाई हैं, नहीं तो इस वक्त चाइना के पूरे सोशल मीडिया पे कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना ने सेंसरिंग करनी स्टार्ट कर दी है। कोई भी पोस्ट करता है अगर Xi Jinping के अगेंस्ट, कोई प्रोटेस्ट करता है चाइना की कोविड पॉलिसी के अगेंस्ट, तो इमीडिएटली पूरा ट्रेंड, पूरा हैशटैग, सारी पोस्ट, काफी बार तो जो अकाउंट्स हैं उनको भी सस्पेंड कर दिया जाता है। और ऐसा नहीं है कि ये प्रोटेस्ट चाइना की एक ही लोकेशन में हो रहे हैं। मैं देख पा रहा हूं चाहे चाइना का नॉर्थ हो, ईस्ट हो, वेस्ट हो, साउथ हो, पूरे चाइना में लोग सड़कों पे आ रहे हैं और Xi Jinping के अगेंस्ट नारे लगा रहे हैं। और सबसे यूनिक एस्पेक्ट मुझे यहाँ पर यह दिखा कि लोग कोरा कागज पकड़ के प्रोटेस्ट कर रहे थे। यहाँ पर आप देख पाओगे, ये मैं बहुत ज़रा देख पा रहा हूँ चाइना में एक यूनिक टाइप का प्रोटेस्ट हो रहा है कि जो कोविड का मास्क है ना, वो लोग लगा लेते हैं अपनी आंखों में और एक कोरा कागज़ पकड़ के खड़ा हो जाते हैं। अब ये जो आपके सामने दृश्य है, इसका मतलब क्या है? मतलब ये है कि चाइना के नागरिक अपनी सरकार को ये कह रहे हैं कि आपका जो एक्सट्रीमली स्ट्रिक्ट लॉकडाउन है, कि काफ़ी बार आप बिल्डिंग्स के बाहर चेन्स लगा देते हो, लोगों को लॉक कर देते हो बिल्डिंग में, लोगों को खाना नहीं मिलता, और हाल ही में एक बहुत ही बुरे हादसे की वजह से कई लोग मारे गए, तो ये बिल्कुल रिडिकुलस हो चुका है। और आज के समय मास्क नीचे लगाने के बजाय हम ऊपर ही लगा लेते हैं, क्योंकि जो भी हमारे सामने हो रहा है ऑब्वियसली आप हमसे छुपाना भी चाहोगे। तो जो सेंसरशिप की जा रही है चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी द्वारा, उसको यहाँ पे मॉक किया जा रहा है। फिर जो ये खाली पीस ऑफ पेपर है, ये इसलिए है क्योंकि चाइनीज अथॉरिटीज ने स्ट्रिक्ट वार्निंग दी है, अगर कोई भी आदमी कोई पोस्टर, कोई बैनर लेते हुए दिखा, चाहे उस बैनर पे कुछ भी लिखा हो कि लॉकडाउन हटा दो, Xi Jinping हट जाओ, वो तो बहुत बड़ी बात है, मगर सिंपल बात भी लिखी है कि लॉकडाउन से लोगों की मौत हो रही है, लोग तड़प रहे हैं, अगर ऐसी बात भी वहाँ पर लिखी है तो इमीडिएटली इस तरीके से पुलिस आएगी और ब्रूटली उसको गायब कर दिया जाएगा। तो लोगों ने इसका सोल्यूशन ये निकाला है कि खाली कागज़ को ना हम इस तरीके से लहराएंगे। कानून यही है ना अभी के लिए, जो गाइडलाइंस है वो यही है कि इस कागज़ पे कुछ लिखा नहीं हो सकता, मगर कोरा कागज़ अगर हो तो उस पे अथॉरिटीज तो कुछ कर नहीं सकती। और इसी तरीके से हजारों लोगों ने प्रोटेस्ट किया सड़कों पर Xi Jinping के अगेंस्ट, मगर अब चाइना की सरकार ने, जी हाँ, खाली कागज़ को भी बैन कर दिया इस तरीके से दिखाना। अब लोग ना लिटरली ऑफिस से भी बाहर निकल रही हैं तो कागज़ छुपा छुपा के निकलते हैं, क्योंकि किसी को पता नहीं है कि कहाँ पर कोई पुलिस ऑफिसर कह दे कि तुम्हारे पास खाली कागज़ है, तुम प्रोटेस्ट करने जा रहे हो। वो आदमी कहे कि नहीं नहीं मैं तो ऑफिस जा रहा था। तो सिचुएशन बहुत ज़्यादा खराब है चाइना में कि कोरा कागज़, ब्लैंक शीट्स ऑफ पेपर, ये सिंबल बन चुके हैं ऑफ protest in China. अब यहाँ पे आप एक क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि चाइना ने तो जो ये स्ट्रिक्ट लॉकडाउन है कई महीनों से लगा रखा है, तो अचानक से लोग इतना ज़्यादा प्रोटेस्ट क्यों कर रहे हैं? देखो रीज़न इसका ये है क्योंकि लोगों को ना अपना भविष्य दिख रहा है रीसेंट इंसिडेंट में। हाल ही में क्या हुआ कि चाइना के शिनजियांग रीजन में जो एक उरुमी इनका डिस्ट्रिक्ट है, वहां पर एक बिल्डिंग में आग लग गई। अब बिल्डिंग में आग लगती है तो इमीडिएटली कोशिश की जाती है कि बिल्डिंग में जो भी लोग हैं उनको बाहर निकाला जाए, मगर सरकारी जो प्रोटोकॉल्स हैं वहां पर इतने ज़्यादा स्ट्रिक्ट हैं कि इस बिल्डिंगों पे लगी थी चेन्स, हर जगह दरवाजे बंद थे। यहाँ पे आप देख पाओगे ये वीडियो है उस बिल्डिंग के जलने की, और ये एक अलग से वीडियो है जहां पर एक औरत समझा रही है, बीजिंग में है ये औरत, ये समझा रही है कि बिल्डिंग्स किस तरीके से लॉक हो चुकी हैं। कई बिल्डिंग्स हैं वहां पर बिल्कुल आप बाहर निकल ही नहीं सकते, कोई आपके पास ऑप्शन ही नहीं है। सरकार ने हर तरफ से बिल्डिंग्स को ब्लॉक कर रखा है। क्यों? क्योंकि सरकार मानती है कि अगर लोग बाहर निकलेंगे, लोग पार्टी करेंगे, इकट्ठा होंगे तो कोविड फिर से फैल जाएगा। जबकि अभी भी ना चाइना में पर डे कोविड के जो केसेस हैं बहुत, मतलब मैं ये नहीं कहूँगा कि तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं, कुछ हज़ारों की संख्या के केसेस रिसेंटली सामने आए थे और उससे ही चाइना की सरकार इतनी पैनिक हो चुकी है कि वापस जानवरों की तरह अपनी आबादी को बस बिल्डिंग में ठूस रही है। तो अब आप सोच लीजिए जब ऐसी बिल्डिंग में आग लगेगी तो कितनी ज़्यादा दर्दनाक मौत होगी, और 10 लोग चाइना की एक बिल्डिंग में इस तरीके से मारे गए। अब देखो लोग दुनिया भर में एक्सीडेंट्स में मारे जाते हैं, मगर इस केस में तो इनकी जान बच सकती थी। लोगों को डर ये लग रहा है कि जो रूल्स हैं चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के, ये इतने स्ट्रिक्टली फॉलो किए जा रहे हैं कि इंसानी जान की भी कोई कदर नहीं है। और फिर एक इशू यहाँ पर यह भी है कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना ने ये छुपाया कि कितने लोग मारे गए थे। जी हाँ, गलवान में कितने लोग मारे थे ये कम्युनिस्ट पार्टी ने जब छुपाया तब चाइना के लोगों ने बजाई तालियां। मगर इस जलती बिल्डिंग में से कितने लोग मारे गए तो जब चाइना की सरकार ने कहा एक, और बाद में जब लोगों ने और पता लगाया, कई डिटेल सामने आई, पता लगा कि 10 लोग मारे गए हैं, तब लोगों ने सोशल मीडिया पर Xi Jinping की आलोचना करी, ये कहा कि Xi Jinping तुमसे देश नहीं संभल रहा, इस्तीफा ही दे दो। मगर आप सबको पता है कि Xi Jinping इस्तीफा नहीं देने वाले। अंत में क्या होगा कि चाइना के लोग जो आज के समय जो इनकी इकोनॉमी है वो सब एंजॉय कर रहे हैं, देख लीजिए, मैं कहता हूँ एक बार को ना आपका देश थोड़ा बहुत गरीब भी हो मगर आपके पास आज़ादी हो, वो लाख दर्जे बेहतर है ऐसे जीने से। क्योंकि एक बार को इनके पास इनकम अच्छी होगी, थोड़ी बहुत सड़कें बेहतर हो गई होगी, मगर कितनी घुटन में जीते होंगे चाइना के लोग। और यही बात रिसेंटली यूएस मीडिया ने पब्लिश करी है कि चाइना की जो जीरो कोविड पॉलिसी है इससे पता लगता है कि ऑटोक्रेसी जो है ये अंत में सबको हर्ट करती है कि सारी पावर जब आप कुछ ही लोगों के हाथ में दे लेते हो, एक ऑटोक्रेटिक सिस्टम बन जाता है, तब वो किसी की सुनते नहीं है, तब अंत में लोग धक्के खाते हैं। क्योंकि जब कंप्लीट पावर ऑटोक्रेसी के अंडर चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के पास आ गई तो उसके बाद इनको डर नहीं है कि लोगों को क्या बुरा लगेगा, कितने लोग मारे जाएंगे। इनके जो प्लान्स हैं ये रोबोट्स की तरह कंप्लीट करेंगे। जैसे एक रोबोट होता है, उसको कोई मतलब नहीं है कि सामने कोई रो रहा है, कोई हंस रहा है, उसको बस अपना मिशन कंप्लीट करना है। इवन दो आज के समय चाइना की जो एक्सपोर्ट्स हैं ये भी क्रैश कर रहे हैं बिकॉज ऑफ कोविड पॉलिसी। हाल ही में हमने देखा कि चाइना के एक्सपोर्ट्स बहुत लंबे समय के बाद अचानक से श्रिंक कर गए, बहुत ज़्यादा कम हो चुके हैं। जो एक्सपेक्टेशंस थी उससे बहुत ज़्यादा कम गए हैं चाइना के एक्सपोर्ट्स, और बताया जा रहा है कि भविष्य में चाइना की स्टॉक मार्केट शायद और क्रैश करेगी। मगर एटलीस्ट मैं यहाँ पर यह कहूँगा कि एटलीस्ट चाइना के लोग धीरे धीरे अपनी आवाज़ ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, प्रोटेस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं Xi Jinping के अगेंस्ट। मैं देख रहा था ऐसी वीडियोस भी आज के समय चाइना में बहुत पॉपुलर हो रही है। ये देखो, कुछ चाइनीज नागरिक हैं जो या तो यूएसए में या ताइवान में बैठे हैं और इस तरीके से Xi Jinping को मॉक कर रहे हैं। ये वीडियोस चुपके से चाइना के सोशल मीडिया में आती है और उसके बाद चाइना के सोशल मीडिया में लोग आराम से सीक्रेटली ऐसी वीडियोस करते हैं सर्कुलेट। तो धीरे धीरे देखिए Xi Jinping पर प्रेशर बन रहा है। आगे जाकर अगर एक दो और बड़ी गलतियां अगर ये कर देते हैं तो कोई बड़ी बात नहीं है। लोगों का गुस्सा इतना मैटर करता है कि Xi Jinping कोई बड़ी बात नहीं है कि तख्ता पलट के बाद हटाया जाए। It can very much happen. और चाइना के लिए देखिए स्थिति इन द फ्यूचर खराब होने वाली है, क्योंकि जैसे जैसे सर्दी चाइना में बढ़ेगी तो कोविड के केसेस तो डेफिनेटली बढ़ेंगे, तो इनका लॉकडाउन कहीं पे जाने नहीं वाला। आप देखोगे लगातार आने वाले कई महीनों तक चाइना के लॉकडाउन, इनके प्रोटेस्ट न्यूज़ में रहने वाले हैं। And I will keep making updated videos on this. और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे SSC, UPSC, bank, any examination, comment section में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेगी लिस्ट। फॉर एग्जांपल लेट्स से आप प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर upsc, क्लिक करिए upsc के लिंक पर और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे unacademy का upsc कोर्स। सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक करना है प्लस पर और यहाँ पे जो भी प्राइसेस लिखे हैं ये पे करने की जरूरत नहीं है। सिंपली यहाँ पे आपको कोड यूज करना है PD10 और अपने आप प्राइसेस गिरना यहाँ पर स्टार्ट हो जाएंगे। You will be able to save a lot of money, so use the code PD10 and start saving money. So इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.